Students, Edu Villa Point channel में आपका स्वागत है। आज हम करेंगे क्लास सिक्स की Worksheet नंबर 26 और ये है सामाजिक विज्ञान भूगोल की Worksheet. तो चलिए शुरू करते हैं आज की Worksheet. लेकिन एक बार पुनः मैं कहूँगा कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का बटन भी दबा लें ताकि सारे वीडियो के नोटिफिकेशन टाइम से आपके पास पहुंचते रहें। आज की जो Worksheet है, इस Worksheet में हम लोग पाठ पाँच पृथ्वी के प्रमुख परिमंडल महाद्वीप के बारे में जानेंगे। तो हम जानते हैं कि पृथ्वी पर सात बड़े महाद्वीप हैं, जिसमें कि आप देख रहे हैं ये वाला जो भाग है ये एशिया है और एशिया के ठीक पश्चिम में यूरोप महाद्वीप है। इसके बाद इसके ठीक सामने आए तो यहाँ उत्तर अमेरिका है और इसके ठीक नीचे दक्षिण अमेरिका है। फिर यहाँ अफ्रीका महाद्वीप है और ये ऑस्ट्रेलिया है और अंत में यहाँ अंटार्कटिका है। तो इस तरह से हम पृथ्वी के महाद्वीप को देख पा रहे हैं। और सबसे बड़ी खासियत ये है कि आप चित्र के माध्यम से इसको देख रहे हैं तो याद करने में भी आसान होगा। सबसे बड़ा महाद्वीप एशिया है, आप इसको देख लीजिए। एशिया, इसके ठीक पश्चिम में यूरोप है, यूरोप के ठीक पश्चिम में उत्तर अमेरिका, फिर दक्षिण अमेरिका, अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया। आप महासागरों के भाग पर भी थोड़ा सा ध्यान दे लें। ये, ये जो पार्ट है ये भारत का पार्ट है और इसके ठीक नीचे हिंद महासागर है। ये वाला जो क्षेत्र है यह हिंद महासागर का क्षेत्र है और हिंद महासागर के बाद ये है अटलांटिक महासागर। ये जो एस टाइप का जो आकार बना रहा है ये अटलांटिक महासागर है। और फिर धरती तो गोल है, इसलिए यहाँ अमेरिका के पश्चिम में प्रशांत महासागर है और इसी तरह इसके आधे टुकड़े को काटकर इधर रखा गया है तो ये भी प्रशांत महासागर है। पीछे से ये दोनों जुट जाता है और ये पृथ्वी का उत्तरी ध्रुव हो गया और यह दक्षिणी ध्रुव हो गया। तो इस तरह से हम बहुत ही आसानी से पृथ्वी के स्वरूप को समझ सकते हैं। एक चीज और ध्यान देने की बात है कि आपने सुना होगा कि पहले ये सारे द्वीप एक ही जगह स्थित थे और इसको पैंजिया बोला जाता था। बाद में धीरे-धीरे पृथ्वी के प्लेट टेक्टोनिक्स से जब पढ़ेंगे तो उसमें आपको समझ में आएगा, पृथ्वी के अंदर से प्लेटों का खसकना, इस स्थलीय भागों का खसकना शुरू हुआ और द्वीप टूटकर अलग-अलग बिखरते गए। यहाँ भी आप ध्यान दीजिएगा तो ये जो उत्तरी अमेरिका और दक्षिणी अमेरिका का देख रहे हैं और ये अफ्रीका वाला भाग देख रहे हैं, आपको ऐसा नहीं लगता कि ये भाग इसी से टूट कर बना हुआ है और बीच में एस गैप जो है यह इनके टूटने से ही बना है और इसके बीच में अटलांटिक महासागर बन गया है। तो इस तरह से हम देख रहे हैं कि सारे द्वीप पहले एक दूसरे से जुड़े हुए थे। धीरे धीरे पृथ्वी के आंतरिक संचलन के कारण और आंतरिक प्रवाह के कारण ये प्लेट एक दूसरे से टूटकर अलग होते गए और अलग-अलग महाद्वीप बनते गए। अब हमको इन महाद्वीप के बारे में कुछ गहन जानकारी जाननी है। जैसे सबसे पहले आप उत्तरी अमेरिका के बारे में जानिए। यह उत्तरी अमेरिका का मैप है, जैसा कि आप यहाँ भी देख रहे हैं, ये ये वाला भाग उत्तरी अमेरिका है, तो इसी भाग को यहाँ दिखाया गया है। यह उत्तरी अमेरिका है और यह विश्व का तीसरा सबसे बड़ा महाद्वीप है। उत्तरी अमेरिका विश्व का तीसरा सबसे बड़ा महाद्वीप है। यह भूमि की एक बहुत ही संकीर्ण पट्टी द्वारा दक्षिण अमेरिका से जुड़ा हुआ है, जिसे पनामा जल संधि कहते हैं। ये देखिए, ये दक्षिण अमेरिका है और ये जो पतली पट्टी जो यहाँ आ रही है इसी से ये जुड़ा हुआ है और इसको पनामा जल संधि कहते हैं, पनामा स्थल संधि कहते हैं, क्योंकि स्थल का वह छोटा भाग जो दो बड़े महाद्वीपों को एक साथ जोड़ता है तो उसको स्थल संधि कहते हैं। या जब दो महाद्वीप एक दूसरे के साथ जहां जुड़ते हैं उस जगह को भी स्थल संधि कहते हैं। तो इस तरह से उत्तरी अमेरिका दक्षिणी अमेरिका के साथ एक पतली पट्टी पनामा स्थल संधि के द्वारा जुड़ा हुआ है। यह महाद्वीप मतलब उत्तरी अमेरिका पूरी तरह से उत्तरी और पश्चिमी गोलार्ध में स्थित है। तीन महासागर से यह महाद्वीप घिरा हुआ है। अब आप देख लीजिए, यह उत्तरी और पश्चिमी गोलार्ध में स्थित है। आप यहाँ विश्व का मैप देखिए तो विश्व के मैप को अगर आप ऐसे बांट देते हैं, इस ढंग से बांटते हैं, तो यह इसका उत्तरी भाग हो गया और यह पश्चिमी भाग भी हो गया, क्योंकि पूर्वी भाग तो यह होगा, यह पूर्वी हो गया और यह पश्चिमी भाग हो गया। यह इसका दक्षिण पश्चिम भाग हो गया और यह पूरब दक्षिण भाग हो गया। तो इस तरह से ये उत्तरी अमेरिका उत्तर और पश्चिमी क्षेत्र में, पृथ्वी के उत्तर और पश्चिमी क्षेत्र में फैला हुआ है। अब हम ध्यान दें तो यहाँ भारत की भी एक स्थिति दिखाई जा रही है। आप भारत के बारे में भी देख सकते हैं। यह भारत का मैप है जो कि दिखा रहा है कि भारत हिंद महासागर के उत्तरी छोर पर है और भारत के ठीक नीचे भारत और श्रीलंका के मध्य स्थित एक जल संधि है और यह मलक्का की जल संधि कहलाती है। यह जो है यह मलक्का की जल संधि कहते हैं। इसको पाक जल डमरू मध्य भी कहते हैं। पाक जल डमरू मध्य इसको कहते हैं। और भारत के पश्चिम में अरब सागर है, पूरब में बंगाल की खाड़ी है। इस स्थिति को हम बखूबी समझ लेते हैं। उसके बाद देखते हैं दक्षिण अफ्रीका, दक्षिण अमेरिका।
दक्षिण अमेरिका यह अधिकांश दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है। पृथ्वी के को दो गोलार्ध में बांटा गया है, उत्तरी गोलार्ध और दक्षिणी गोलार्ध। नीचे वाले भाग को दक्षिणी गोलार्ध कहते हैं। तो ये दक्षिणी अमेरिका है और यह पृथ्वी के दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है, मतलब कि भूमध्य रेखा से दक्षिण की ओर है, नीचे की ओर है, इसलिए इसको दक्षिणी गोलार्ध कहते हैं। और इसका कुछ भाग भूमध्य रेखा इसके इस जगह से होके गुजरती है, तो इसका अधिकांशतः भाग दक्षिणी गोलार्ध में पड़ता है। विश्व की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला एंडीज इसके उत्तर से दक्षिण की ओर फैली है। एक एंडीज पर्वतमाला है ऐसे, जो कि उत्तर से दक्षिण की ओर, ये अगर ऊपर वाला भाग उत्तर हो गया और नीचे वाला भाग दक्षिण हो गया, तो ये ऊपर से उत्तर से दक्षिण की ओर एंडीज पर्वतमाला दक्षिण अमेरिका में फैली हुई है। और दक्षिण अमेरिका में विश्व की सबसे बड़ी नदी अमेजन नदी बहती है। अमेजन नदी का नाम आपने सुना है, जो कि विश्व की सबसे बड़ी नदी है और यह दक्षिण अमेरिका में ही बहती है। उसके बाद है ऑस्ट्रेलिया। यह विश्व का सबसे छोटा महाद्वीप है जो पूरी तरह से दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है। आप यहाँ देख लीजिए ऑस्ट्रेलिया की स्थिति, ये ऑस्ट्रेलिया है और यह भूमध्य रेखा से बिल्कुल नीचे है, तो यह दक्षिणी गोलार्ध हुआ, क्योंकि भूमध्य रेखा से नीचे के भाग को इसको दक्षिणी गोलार्ध कहते हैं और इसको उत्तरी गोलार्ध कहते हैं। तो यह पूरी तरह से दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है। यह चारों तरफ से महासागरों और समुद्रों से घिरा हुआ है। इस मतलब ऑस्ट्रेलिया की ऐसी स्थिति है कि इसके चारों तरफ महासागर और समुद्र ही हैं। इसे एक द्वीपीय महाद्वीप भी कहा जाता है। द्वीपीय महाद्वीप इसको इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसके चारों तरफ समुद्र है, महासागर है। यह कहीं भी किसी भी स्थल से पृथ्वी के दूसरे स्थल भाग से नहीं जुड़ा हुआ है, इसीलिए इसको द्वीपीय महाद्वीप कहा जाता है। अब बात करते हैं अंटार्कटिका की। अंटार्कटिका यह एक विशाल महाद्वीप है और पूरी तरह से दक्षिणी गोलार्ध में है। अंटार्कटिका की स्थिति आप देख लीजिए, यह जो आप सफेद वाला भाग देख रहे हैं यह अंटार्कटिका महाद्वीप है और पृथ्वी के दक्षिणी गोलार्ध और दक्षिणी ध्रुव के पास है, इसीलिए यहाँ सालों भर बर्फ जमा रहता है। यहाँ मानव नहीं रहते, मानवों का अस्थायी निवास अंटार्कटिका में नहीं है। दक्षिणी ध्रुव लगभग इस महाद्वीप के मध्य में स्थित है, जैसा कि यह दक्षिण ध्रुव में स्थित है। यह अस्थायी रूप से मोटी बर्फ की परतों से ढका रहता है। इस पर काफी मोटी मोटी बर्फ की परतें हैं। यहाँ अस्थायी मानव निवास नहीं है। अंटार्कटिका में कई देशों के शोध केंद्र हैं। वहाँ बहुत सारे देशों ने अपने अपने शोध केंद्र बना रखे हैं। वहाँ सर्च होता है, वैज्ञानिक अनुसंधान करते हैं। भारत में भी शोध संस्थान, भारत का भी शोध संस्थान यहाँ है। इन्हें मैत्री और दक्षिण गंगोत्री के नाम से जाना जाता है। भारत में वहाँ दो शोध संस्थान संस्थान है, मैत्री और दक्षिण गंगोत्री। एक और बना है, तीसरा बना है, उसका नाम भारती रखा गया है। तो इस तरह से वहाँ तीन शोध संस्थान हो गए भारत के, मैत्री, दक्षिण गंगोत्री और भारती। उसके बाद बच्चों यहाँ इस Worksheet से रिलेटेड कुछ प्रश्न हैं जो कि काफ़ी आसान है। दुनिया का सबसे छोटा महाद्वीप कौन सा है, स्थल संधि किसे कहा जाता है और दुनिया का तीसरा सबसे महा, बड़ा महाद्वीप कौन सा है। तो चलिए अब इन प्रश्नों के उत्तर जानते हैं। दुनिया का सबसे छोटा महाद्वीप कौन सा है, यह पहला प्रश्न है। तो दुनिया का सबसे छोटा महाद्वीप ऑस्ट्रेलिया, अभी हमने पढ़ा है। और प्रश्न दो है, स्थल संधि किसे कहा जाता है। तो इसका उत्तर हुआ, जब दो बड़े भूभाग को स्थल का कोई छोटा टुकड़ा एक साथ जोड़ता है तब उस छोटे टुकड़े को स्थल संधि कहते हैं। या जब दो बड़े भूभाग जिस जगह पर एक दूसरे से जुड़ते हैं तो इस जगह को स्थल संधि कहते हैं। उसके बाद तीसरा प्रश्न है, दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है। तो इसका उत्तर है, दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा महाद्वीप उत्तर अमेरिका है। तो ये थी आपकी आज की Worksheet और आज की Worksheet कंप्लीट होती है। काफ़ी इंटरेस्टिंग जानकारी मिली, तो बने रहिए हमारे साथ। मिलते हैं फिर नेक्स्ट Worksheet में। Thank you.